हम लोग देख रहे हैं C++ का software download करने का प्रिक्रिया first of all play store पे click करेंगे उसके बाद search करेंगे turbo c droid जैसे turbo c droid करेंगे तो first icons जिसमें c++ का option होगा turbo c droid को install करेंगे अपने mobile पे install करने के बाद उसका एक छोटा सा box खुल जाएगा उस पे click करिएगा तो इस तरीका से कुछ प्रिक्रिया होगा और इस प्रिक्रिया के बाद आपका turbo c droid application mobile पे खुल जाएगा अब देखिए इस पर काम कैसे करिएगा file में जाईएगा new पे click करिएगа जैसे new पे click करिएगा page खूलेगा side में देखे है वहाँ 1-2 लिखा हुए जिस पे एक arrow का چीन है जैसे click करिएगा size बड़ा हो जाएगा बड़ा होने के बाद side में keyboard का option दिया हुआ है keyboard में जिस तरह से आप laptop में keyboard में काम करते थे कुछ उसी परकार से काम करना है काम करने के लिए first of all लिखा गया है hatch include iostream.h first of all hatch include iostream.h उसके बाद फिर enter बटन दबाना है फिर दूसरा header फाइल लिखना hatch include conio dot h याद कीजिए ये दोनों एक परकार का header फाइल है जो प्रोग्राम में लिखा गया meaning को ये प्रोग्राम में यूज किया गया function का meaning को ये store करके रखता है फिर बताया थे void और main void एक keyword है मतलब इसका meaning reserve होता है और main एक function है main function में semi colon बहुत का question था main function में semi colon क्यों नहीं लगता है तो वहीं से program read करना start करता है जिसके करण main में कभी semi colon का use नहीं होता CLR SCR का पूरा नाम होता है clear screen clear screen previous output को मिटाना हो तो मिटानी के लिए ही use करते है clear screen का उसके बाद int में तो variable ले लिए है a और b ये question ऐसा बना रहे हैं जिसमें हम लोग दो number का sum पता कर रहे हैं अब previous lecture में देखे होंगे कि दो number का sum कैसे निकालता है देखे इसमें थोड़ा सा typing करने में दिक्कत होगा नेकिन practice करिएगा तो असानी से type कर दीजिएगा a और b दो number है पता करना है sum a का मान रखे हैं 10 b का मान रखे हैं 20 और नीचे लिख रहे हैं sum equal to a plus b जोडना आपको नहीं है जोडने का प्रिक्रिया computer करेगा हम लोग के वर declare कर दे रहे हैं अब देखे हमको down आना है तो side में arrow बटन दिख रहा है अब जैसे उस पे click करिएगा तो आपका automatic page जो होगा वो down की और आते चला जाएगा अब याद कीजिए previous lecture में हम लोग बता चुके थे program कैसे लिखाता है तो आपका notes में previous lecture का notes होगा तो आप वहाँ पे notes के थुरू आप यहाँ type करिए जैसे cout cout का मतलब बताया थे पुरा नाम होता console output cout का का काम होता computer पे कभी भी किसी चीज को display करना हो तो display करने का काम cout करता है cout में लिख दिये sum equal to sum equal to देखिए double invited comma में है जिसके कारण उसका color change होगा जो चीज double invited comma में रहेगा वो उसी तरह computer पे show करेगा sum equal to sum then indel का use किये indel का मतलब होता है line को break करना मतलब एक line से कभी भी दूसरे line में जाना है इंडel का use करते है फिर get ch get ch क्या करता है program को freeze करता है जमा करके रखता है और bracket बंद का मतलब वहीं पे program stop हो जाता है देखिए हम first of all program दिखा रहे है नीचे option भी दिया हुए open, compile, run, keyboard बोल सारा चार option दिया हुआ है अब ध्यान रखिएगा हम लोग को run में जाना है कहाँ पे जाना है run में और click करना है run पे जैसे run पे click करेंगे देखिए इसमें आ गया error अब error कैसे सुधरिएगा तो keyword से enter बटन दबाईएगा देखिए error दिखाया इस line में मतलब CLR, SCR में गलती है तो CLR, SCR छूट गया है तो वहाँ पे CLR, SCR लिख देंगे मतलब clear screen अगेन run में जाएंगे और फिर run पे click करेंगे तो जैसे run पे हम लोग click करते हैं देखिए उसका output sum equal to 30 computer